नमस्कार दोस्तों, studywithhappiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आप एक साथ दो सरकारी नौकरियों का मजा कैसे ले सकते हैं। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि government job से रिलेटेड गाइडेंस आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलते रहें। दोस्तों, यदि आपकी भी कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, और यदि आपकी कोई अर्जेंट क्वेरी हो तो आप मुझसे सीधे फ़ोन पे बात कर सकते हैं। उसका तरीका इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बताया गया है। तो भारत भूषण जी क्या पूछते हैं, पहले इनका सवाल पढ़ते हैं। ये यूपी स्टेट में गवर्नमेंट में एजुकेशन डिपार्टमेंट में हैं जूनियर असिस्टेंट, और इन्हें हो गया है एक साल आठ महीने जॉब करते हुए। इनका उनहत्तर हज़ार जो टीचर भर्ती है इसमें सिलेक्शन हो गया है। काउंसलिंग में शामिल होने के लिए मेरे मई 2020 में परमिशन ली थी। मतलब देखिए, थ्रू प्रॉपर चैनल अप्लाई किया था। जब भी आप किसी government job में होते हैं और अगर आप टेक्निकल रेजिग्नेशन चाहते हैं तो आपको पहले अपने डिपार्टमेंट को इन्फॉर्म करना होगा, परमिशन लेनी होगी, उसके बाद जो है आप उसे अगला फॉर्म जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद क्या है कि ये कहते हैं कि काउंसलिंग में चार दिसंबर को है, इनकी काउंसलिंग भी होनी है। मैं इस जॉब को प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ, यदि मेरी असिस्टेंट टीचर जॉब पसंद ना आए तो मैं जूनियर असिस्टेंट के में वापस आ जाऊँ। मतलब जिसमें जा रहे हैं वो तो जा ही रहे हैं, मगर जो पुरानी वाली है वो किस तरीके से रोकी जा सके कि अगर नौकरी पसंद ना आए तो वापस आ जाएं। देखिए दोस्तों, ये क्या फैसिलिटी होती है, इसे लीन की फैसिलिटी बोला जाता है, ठीक है। और ये फैसिलिटी किन अभ्यर्थियों को मिलती है? ये मिलती है, मान लीजिए आप government job में हैं और आपको आपका प्रोविजन पीरियड कंप्लीट हो गया है, वो मिनिमम दो इयर्स का होता है। जब आप वो दो इयर्स का कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद आपका कहीं सिलेक्शन होता है और आप थ्रू प्रॉपर चैनल जाते हैं, यानी कि जो आपका रेजिग्नेशन होगा वो टेक्निकल रेजिग्नेशन होगा, आपको आपके डिपार्टमेंट से एनओसी भी मिलेगा जो कि आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर दिखाएंगे। जब आप लीन पर जाते हैं तो आपको ये फैसिलिटी दी जाती है कि अगर आप चाहें तो दो साल के अंदर जो है आप अपने पुराने डिपार्टमेंट में वापस आ सकते हैं। यदि आप नॉर्मल रेजिग्नेशन देके जाते हैं तो जो है आप वापस नहीं आ सकते। ये तभी होगा जब आप टेक्निकल रेजिग्नेशन के थ्रू जाएंगे। और इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि आपका प्रोविजन पीरियड कंप्लीट हो गया हो। मगर जहाँ तक मैं आपका जान पा रहा हूँ, ये जो भारत भूषण जी हैं कि अभी आपका जो है एक साल आठ महीने हुए हैं, यानी कि आपके दो साल कंप्लीट ही नहीं हुए हैं। तो यदि आपका दो साल कंप्लीट हो जाते हैं, उसके बाद जब आपका प्रोविजन एक लेटर निकलता है दोस्तों डिपार्टमेंट से कि इस कैंडिडेट को या इस पर्सन को जो है इसका प्रोविजन पीरियड कंप्लीट हो गया, इसका परखा अवधि से हटा दिया गया है और अब ये परमानेंट एम्प्लॉय है। तो ये एक तरीके से जो फैसिलिटी मिलती है ये मिलती है दोस्तों परमानेंट एम्प्लॉय को, और परमानेंट एम्प्लॉय दो साल में ही कंप्लीट होता है, ठीक है। भारत भूषण जी, I hope आप मेरी बात समझ गए होंगे।
तो यदि आपकी ज्वाइनिंग आती है तो आप उसे थोड़ा सा डिले कर सकते हैं अपनी तरफ से, ताकि आपका इस डिपार्टमेंट में प्रोविज़न कंप्लीट हो जाए। ठीक है, जब प्रोविज़न कंप्लीट हो जाएगा आपका तो फिर जो है उसके बाद आपको lien facility भी मिल जाएगी और थोड़ा बहुत एक्सटेंशन तो हर sarkari Naukri में मिल ही जाता है। तो I hope अगर आपकी भी कोई क्वेरी है जिस पे आप डिटेल में वीडियो बनवाना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, और यदि आप मुझसे बात करके केरियर गाइडेंस चाहते हैं तो फ़ोन पे बात कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बताया गया है। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।